नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। 20 दिसंबर 2022 का राशिफल लेकर मैं आपके समक्ष हूँ। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। शुरुआत करते हैं सुबह के संक्षिप्त पंचांग से। सूर्योदय होगा सात बज के सात मिनट पर, सूर्यास्त होगा पाँच बज के सत्ताईस मिनट पर। तिथि है कृष्ण पक्ष द्वादशी, नक्षत्र स्वाति, अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के सत्तावन मिनट ए एम से बारह बज के अड़तीस मिनट पी एम तक। राहु काल है दो बज के बावन मिनट पी एम से चार बज के दस मिनट पी एम तक। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। मेष राशि, आप बहुत दिनों से रुके हुए धन को प्राप्त कर पाएंगे। सट्टेबाजी में धन का निवेश करना शुभ रहेगा। आपको बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। जरूरतमंद लोगों की सहायता करें। गाड़ी वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं। जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें। आपको आपकी संतान का सहयोग मिलेगा और जो संतान सुख से वंचित है उनको भी कोई अच्छी खबर मिलेगी। वृषभ राशि, आप परिवार के साथ घूमने जा सकते हैं। अविवाहित लोगों को विवाह के प्रस्ताव प्राप्त होंगे। प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे। जीवन साथी से को कोई उपहार दे सकते हैं। स्वास्थ्य का समुचित ध्यान रखिए। कोई गुप्त रोग आपको परेशान कर सकता है। आनंद प्राप्ति का दिन है। सुख सुविधाएं घर में बढ़ेंगी। मिथुन राशि, संतान की ओर से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। आपके बच्चे पढ़ाई लिखाई में अच्छे रहेंगे। प्रेमी प्रेमिका को मिलने का अवसर मिलेगा। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। जीवन साथी से संबंध बढ़िया रहेंगे। कर्क राशि, आज का दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। आपके बच्चे आपको शुभ समाचार सुनाएंगे। कोई नया प्रेम संबंध बन सकता है। आप अपना कार्य पूर्ण ईमानदारी और बुद्धिमत्ता पूर्वक करेंगे। समाज में मान सम्मान मिलेगा। जुआ, शेयर मार्केट, सट्टेबाजी में कुछ कमा लेंगे, लेकिन सावधानी रखिएगा। सौभाग्यकारी दिन है। बच्चों की पढ़ाई लिखाई ठीक रहेगी। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। नौकरी में उन्नति और तरक्की होगी। सिंह राशि, आज आपका घर प्रसन्नता से भरा होगा। हर्ष और उल्लास से काम होंगे। ऑफिस के काम हो या व्यापारियों का काम हो, अच्छा चलेगा। पढ़ाई लिखाई अच्छी होगी। बड़े बुजुर्गों से आपका तालमेल अच्छा रहेगा। बड़े बुजुर्गों की सेहत अच्छी होगी। हर क्षेत्र में जीवन साथी का साथ मिलेगा। घरेलू महिलाएं कुछ अच्छा करेंगी। बच्चे पढ़ाई से दूर रहेंगे। कन्या राशि, आज कड़ी मेहनत करने का दिन है। किसी भी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आपको कड़ा संघर्ष करना पड़ेगा। आप अपनी हिम्मत से सभी कामों में सफल रहेंगे। छोटे भाई बहनों का साथ मिलेगा। आप अपने बच्चों को आगे बढ़ता हुआ देखेंगे। प्रेम संबंध प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे। किसी नए काम की शुरुआत हो सकती है। तुला राशि, आज आप परिवार में अच्छा खुशहाली वाला माहौल देखेंगे। सामाजिक गतिविधियों में आप शामिल रहेंगे। आर्थिक पक्ष से संतुष्ट रहेंगे। आप परिवार के साथ मौज मस्ती करेंगे। अपनी वाणी से सभी का दिल जीत लेंगे। आपकी दाहिनी आंख में कोई समस्या आ सकती है। आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे। पारिवारिक कार्यों में जीवन साथी का साथ मिलेगा।
वृश्चिक राशि, आज पूर्णता का दिन है, बच्चे एकाग्रचित होकर पढ़ाई करेंगे, आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। नौकरी करते हैं तो आपके अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे। आप अपने रिश्तेदारों, पास पड़ोसियों के साथ कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं। आपको विवाह के प्रस्ताव मिलेंगे, कुंवारों की बात बनेगी, जीवन साथी से संबंध अच्छे रहेंगे। धनु राशि, आपका उत्साह वर्धन किया जा सकता है, आपके आत्मविश्वास में कुछ कमी रहेगी, खर्चा बढ़ेगा, खान पान के मामले में सावधान रहें, आर्थिक नुकसान की संभावना है। आपका जीवन साथी आपसे नाराज हो सकता है, बच्चे आपकी आज समय खराब करेंगे, व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा, जिसका परिणाम आशाजनक नहीं होगा। लंबी यात्राएँ आपकी बेकार जा सकती हैं, ध्यान रखिएगा। मकर राशि, आप अधिक धन कमाएँगे, आपके सपने पूरे होंगे, जीवन साथी के साथ रोमांटिक मूड में होंगे, भाई बहन का साथ मिलेगा, भविष्य के लिए म्यूचुअल फंड, फिक्स डिपॉजिट में निवेश करेंगे, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। कुंभ राशि, आपको आपके अधिकारियों का साथ मिलेगा, व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा, लेकिन बच्चे पढ़ाई लिखाई में आज अच्छा नहीं करेंगे। जीवन साथी से आपके रिश्ते ठीक रहेंगे, बच्चों के व्यवहार से आप खुश नहीं रहेंगे, आपकी आमदनी के रास्ते बढ़ेंगे। मीन राशि, सफलता का दिन है, संतान उन्नतिशील होगी, बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी होगी, जीवन साथी से रिश्ता अच्छा होगा, प्रेमी प्रेमिका का मिलन होगा, सट्टेबाजी में कुछ कमाल कर सकते हैं। कुल मिलाकर सभी क्षेत्रों में सफलता मिलेगी और आप खुश रहेंगे। हनुमान जी की उपासना करिए, आपका दिन और बढ़िया बीतेगा। हनुमान जी को क्या पसंद है? हनुमान जी को के को क्या प्रसाद पसंद है? हनुमान जी को बूंदी का लड्डू चढ़ाएँ, बूंदी चढ़ाएँ, चने और दाल, चने की दाल और गुड़ का बना हुआ कोई मिष्ठान चढ़ाएँ, इससे भी हनुमान जी प्रसन्न होते हैं। तो आप सभी भक्त इस तरीके का प्रसाद चढ़ाकर हनुमान जी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। आपके पास अगर आपकी जन्म कुंडली नहीं है तो आप इस जीवन में, ये जो जीवन आपको मिला है, इसमें आप पीछे रह सकते हैं। कहते हैं जन्म कुंडली का होना बहुत आवश्यक है, बिना जन्म कुंडली के आप आगे नहीं बढ़ सकते। आपने कभी कार चलाई है? चलिए, कभी आपने कार नहीं चलाई है मान लेते हैं, कुछ लोगों ने चलाई होगी, कुछ लोगों ने नहीं चलाई होगी। या एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, कार को छोड़िए, बस में बैठे होंगे कभी ना कभी। जब रात्रि के समय कार चल रही हो या बस चल रही हो और बस के आगे के जो दो बल्ब होते हैं, लाइट्स होती हैं, या कार की जो दो लाइट होती हैं, वो फ्यूज हो जाएँ, तो सड़क पर क्या दिखाई पड़ेगा? सड़क पर अंधेरा दिखाई पड़ेगा।
तो ड्राइवर क्या करेगा, चाहे ड्राइवर आप हो या ड्राइवर कोई दूसरा हो, या तो बस को खड़ी कर देगा, इंतजार करेगा सुबह होने का, या फिर मैकेनिक का कि वो आए और नया बल्ब लगाए। अब या तो ये करेगा, या तो बस को बहुत धीरे धीरे चलाएगा दस की स्पीड में, या फिर इंतज़ार करेगा कि जहाँ पर रोशनी आए, स्ट्रीट लाइट हो, वहाँ पर वो बस को तेज चलाए, जहाँ पर अंधेरा है वहाँ धीरे धीरे चलाए। अब अगर बस को वो रोक देगा या कार को आप रोक देंगे, यानी कि आप समझ लीजिए आप लोग रुक गए। ऐसे ही जन्म कुंडली में अगर कोई खराब ग्रह होगा, उसकी अगर आपने उपाय नहीं किया तो आपको रोक देगा, या फिर धीरे धीरे चलेंगे तो धीरे धीरे में जो सफ़र चार घंटे में तय करना था वो बारह घंटे में तय होगा। तो ऐसे ही जन्म कुंडली में कोई खराब ग्रह होगा, अगर आप उसका इलाज नहीं कराएंगे तो जो सफलता एक साल में मिलनी थी वो चार साल में मिलेगी। या फिर आप इंतज़ार करेंगे कि कोई आए, बल्ब बदल दे, या फिर कहीं स्ट्रीट लाइट हो, यानी किसी के सहारे हो जाएंगे। यानी कि आपको सफलता पाने के लिए सहारे की आवश्यकता होगी। तो तीनों मामलों में आप फेल हो गए। अब जिसकी लाइट अच्छी होगी वो भागता चला जाएगा, है ना, जिसकी जिस, जिसको रास्ता साफ मिलेगा वो भागता चला जाएगा, आप पीछे खड़े रह जाएंगे। तो या तो आपकी सफलता एकदम रुक जाएगी, या तो फिर जो चीज़ एक साल में मिलनी चाहिए चार साल में मिलेगी, या फिर आप किसी के सहारे सफल होंगे। तो कुल मिलाकर अगर आप अपनी जन्म कुंडली को दिखा लेते हैं और सही उपाय कर लेते हैं तो आपका बल्ब फ्यूज नहीं होगा और आप सरपट दौड़ते चले जाएंगे। तो जन्म कुंडली यही काम करती है और इसके अलावा और कोई काम नया नहीं करती है। अब आपकी अगर बुद्धि में लाइट जल गई हो तो आप अपनी जन्म कुंडली दिखाने के लिए इन नंबरों पर संपर्क करें और अपनी गाड़ी की स्पीड को सफलता में बदल दें, है ना। हर यात्रा सफल नहीं होती, तो कई बार ऐसा भी होता है यात्रा हो जाती है लेकिन असफलता हाथ लगती है, लेकिन ज्योतिष के उपायों से आपको कभी निराशा नहीं होगी, आपकी गाड़ी का बल्ब भी नहीं फ्यूज होगा और यात्रा असफल भी नहीं होगी। तो आप लोग जन्म कुंडली दिखा सकते हैं दिए गए नंबरों पर संपर्क करके। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, नव वर्ष की तैयारी में जुट जाइए। बहुत ही अच्छा वक्त बहुत सारी राशियों के लिए आने वाला है। चैनल से जुड़ना मत भूलिएगा। नमस्कार।